हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका InterviewClasses में। बात करते हैं आज के आपके पेपर Solution के बारे में। और जिन ज़िलों में अंग्रेज़ी पेपर नहीं हुआ है वो यहाँ से काफ़ी हद तक हेल्प ले सकते हैं, क्योंकि आपके ग्रामर के जो टॉपिक हो गए, लेटर हो गए, आपके स्टोरी हो गया, ईमेल हो गया, वो बार बार रिपीट हो रहे हैं। और उन सब के लिए आपके एक प्लेलिस्ट बनी हुई जिसके अंदर आपको सारे वीडियोस मिलेंगे, जिसके अंदर आपके जितने ज़िलों में पेपर्स हो चुके हैं वो सारे पेपर्स मिलेंगे सोल्यूशन के साथ। आपके जो ग्रामर के जितने भी टॉपिक है वो सारे एक्सरसाइज के साथ कंप्लीट है। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चाहे बीहाइव के हो या आपके मोमेंट्स बुक के हो, इन दोनों के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाए हुए हैं। रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट है, उनसे बाहर आएगा नहीं, आपको मिलेगा नहीं, तो वो करवाए हुए हैं। आपके जितने भी लेटर, स्टोरी, एप्लीकेशन, ये चीज़ें ये कंप्लीट है। पैसेज भी कभी-कभी हूबहू उनमें से आ जाता है, तो ये सारा आपको प्लेलिस्ट में मिलेगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक चेक कर सकते हैं। और जितने भी बाकी सब्जेक्ट हैं उन सभी के पेपर्स अपलोडेड हैं, तो जब भी आपका एग्ज़ाम हो उससे पहले आप ज़रूर एक बार विजिट करें और यहाँ से हेल्प ले सकते हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं पहला पैसेज क्या है। थोड़ा थोड़ा मुश्किल होगा देखने में, लेकिन जैसा फ़ोटो आया उस हिसाब से पीडीएफ बनी है। जिस बच्चे ने ये फ़ोटो भेजा उनका बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, ठीक है ना। और ऐसे ही आप फ़ोटो भेजते रहें ताकि आपको जो सोल्यूशन है वो प्रोवाइड करवा सकें, ठीक है ना। तो पैसेज क्या है, Mohammad Rafi was born in twenty century, today generation is called Rafi साहब। ठीक है, मैं फटाफट पढ़ूँगा एक बार इस पैसेज को, बाकी आपके पढ़ा हुआ सीधे आंसर्स की बात करेंगे और कंप्लीट सोल्यूशन देखने का प्रयास करेंगे। He was one of the best singer of his time. He started singing at age of 7. उन्होंने 7 के एज में सिंगिंग स्टार्ट की थी। अपने टाइम के बेहतरीन लोग उसको आज की जनरेशन रफ़ी साहब कहते हैं। ठीक है, ट्वेंटी सेंचुरी में उनका जन्म हुआ। अगला पूछा है, his singing began with seeing a fakir passing by his elder brother shop. अपने बड़े भाई की दुकान के पास एक फ़कीर को जाते हुए देखकर उनके अंदर सिंगिंग की भावना जगी। Impressively by impressive impressed by Rafi's voice, many singers uh, hired their uh, careers in the field of singing. ठीक है, थोड़ा यहाँ tried tried their career in the field of singing. He sang many types of songs like ghazals, qawwali, patriotic songs etcetera. ठीक है ना, इतने सारे मतलब उन्होंने कवाली गाई है, गज़ल गाई है, पैट्रियोटिक देशभक्ति गाने गाए हैं। Dedicating him the world famous search engine Google. तो इनको डेडिकेट करते हुए, समर्पित करते हुए सर्च इंजन जो गूगल है, उन्होंने क्या किया, उन्होंने honoured him by showing a doodle to the world. Doodle का मतलब होता है रेखा चित्र बनाना, ऐसे किसी आदमी का ऐसे एक चित्र बना दिया जाता है, ठीक है ना। जैसे ये आदमी है उसका एक रेखा चित्र बना दिया, ठीक है ना। इस प्रकार का उन्होंने एक रेखा चित्र बना के डूडल उसको कहते हैं डूडल, ठीक है ना, एक ऐसा रेखा चित्र बनाया उन्होंने।
Was made by Syed Sheikh Sajid Sheikh, a man from the state of Maharashtra India. और ये एक व्यक्ति थे साजिद शेख, उन्होंने बनाया जो महाराष्ट्र इंडिया से थे। क्वेश्चन को देखते हैं। Mohammad Rafi was born in twenty century, correct option B हो जाएगा। He started singing at the age of seven, यहाँ पे आया हुआ है, ठीक है ना। The what does today's generation called him, today's generation called him Rafi Sahab. Next है who made the doodle of Mohammad Rafi Sahab, doodle बनाया किसने था? तो साजिद शेख ने बनाया था। कहने का मतलब ये पैसेज अब तक के जितने पैसेज दिए ना सबसे ईजीएस्ट पैसेज ये रहा, ठीक है। मतलब बहुत ही हल्के लेवल का, बहुत ही सिंपल दिया गया था। बाकी का अगर देखेंगे तो थोड़े लेंथी भी थे और थोड़े टफ टाइप के थे, लेकिन ये बहुत ज़्यादा ईजी था, ठीक है। What type of sing songs did Rafi Sahab sing, Mohammad Rafi sing किस प्रकार के गाने गाते हैं वो? तो वो गाते हैं अपने गज़ल, कवाली, पैट्रियोट सॉन्ग, ठीक है ना। तो आप जानते हैं मोहम्मद रफ़ी साहब के इनके गाने सुने होंगे, कितने बेहतरीन मतलब इनके सॉन्ग है, ठीक है ना। अगर नहीं सुने तो ज़रूर सुनिएगा। फिर बोला गया है कि how did Google honour him, Google ने उनको ऑनर कैसे दिया? तो गूगल ने क्या किया, गूगल फेमस सर्च इंजन ने क्या, honoured him by showing a doodle to the world, world के सामने एक डूडल बनाया था उन्होंने। How did Rafi Sahab sing begin, शुरू कैसे की? तो उन्होंने क्या किया, seeing a fakir passing his elder brother shop, उन्होंने अपने बिगिनिंग करते समय कैसे किया, एक फ़कीर को देखा था जो उनके बड़े भाई की दुकान से पास से जा रहा था, उससे वो इंस्पायर हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, write one word for the given sentence, ठीक है ना। वन वर्ड गिवन सेंटेंस के लिए क्या होगा, सिंगर मतलब अ पर्सन who sings, जो गाता है उसे क्या कहते हैं, सिंगर या एक्टर, तो सिंगर कहते हैं उसको। Write the opposite word of stop, stop का स्टार्टेड, ठीक है। और फिर है टू गिव रेस्पेक्ट, इसका लिखना आपको सेम मीनिंग वाला, तो ऑनर, ठीक है ना। अब ये सेकंड पैसेज का आंसर थोड़े से अक्सर दिख नहीं रहे हैं, इसलिए आपने इसका अच्छा किया होगा ग्रामर का पोर्शन, उसके बारे में बात करते हैं। बाकी ये था इजी सेकंड भी। उसके बाद देखिए सेक्शन जो भी आता है जिसमें आपको इतना ज़्यादा कुछ टफ नहीं दिया था, ये जो अपने इंपॉर्टेंट पैराग्राफ वगैरह किए उनमें से ही आ रहे हैं बार बार, तो आप चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर एक बार एग्जाम से पहले ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है ना। थैंक्स फॉर मतलब गिफ्ट आया उसके लिए थैंक यू बोलना है, और गिफ्ट के लिए जो थैंक यू बोलने के लिए ये लाइन आपको इस्तेमाल करनी है, इस प्रकार का आपको एक लेटर लिखना है, ठीक है। नहीं तो फिर आप इन वर्ड का इस्तेमाल करके आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं, तो extra class arrange for English as the syllabus is incomplete, syllabus complete नहीं है, इसके लिए एक्स्ट्रा क्लास अरेंज करने को बोल सकते हैं, ठीक है। उसके ऊपर आप ईमेल लिख सकते हैं। इन दोनों में से एक करना था सात नंबर का। फिर आपको दिया था नेक्स्ट में कि आपको इमेजिन करना कि आप नीरजा हैं और you are weak in English, attend remedial classes. तो आपको इन लाइंस का यूज़ करके एक रेमेडियल क्लासेस के लिए importance of remedial classes in your class six to two eighty word में आपको यहाँ पे एक पैराग्राफ लिखना है, स्पीच लिखनी थी, ठीक है ना। और इसके और में क्या दिया था, और में था कि एक टॉपिक है debate topic, use of mobile phones is harmful for children, ये बार बार रिपीट हो रहा है। अगर आपके जिले में पेपर नहीं हुआ तो इसको ज़रूर देखिएगा, ठीक है। फिर अपने आ जाता है अनवेल है डॉक्टर और पेशेंट का कन्वर्सेशन, यही आ रहा है बार बार, डॉक्टर पेशेंट डॉक्टर पेशेंट, ठीक है। फिर अपने से पूछा गया नेक्स्ट है टीचर स्टूडेंट और डॉक्टर पेशेंट के बारे में ज़्यादा पूछा जाता है। स्टोरी लिखनी है इन अ पुअर वुड कटर वाले स्टोरी आप लिख सकते हैं। फिर चलिए ग्रामर के टॉपिक देखते हैं। ये तो इतनी ईजी है, कहने का मतलब अपने 10-10 15-15 मिनट के वीडियो आप देख लेते हैं तो वहाँ से क्वेश्चन बाहर जाना ही नहीं है। God dash those who help themselves, भगवान भी उनकी मदद करते हैं जो खुद की करते हैं। प्रेजेंट सिंपल टेंस है, गॉड सिंगुलर है इसलिए हेल्प्स, ठीक है ना, हेल्प्स हो जाएगा। The train had left before, before आया, बिफोर से पहले हैड थर्ड फॉर्म आ गया तो बाद में हमेशा सेकंड फॉर्म आती है, रूल है। आफ्टर के पहले हमेशा had third form second form आती है और बाद में आता है, अगर आफ्टर होता है A F T E R after, after के बाद में आता है हैड प्लस वी थ्री और पहले आता है वर्ब की सेकंड फॉर्म, ठीक है ना। जबकि बिफोर में जस्ट अपोजिट है, बिफोर है हैड थर्ड फॉर्म आ गया तो यहाँ सेकंड फॉर्म रीच्ड हो जाती, ठीक है। अगला देखिए, डैश सेंटेंस पढ़ने की जरूरत नहीं है। टुमारो देखा, वेंट नहीं होगा, शैल गो कर दीजिए, ठीक है ना। कहने का मतलब काफ़ी ज़्यादा इजी पेपर दे रखा था जिसमें आपको ऑप्शन भी चूज़ करने के लिए ज़्यादा इतने टफ नहीं दिए थे, ठीक है। द प्रिंसिपल यस्टरडे आया तो सेकंड फॉर्म मैट हो गई। फिर नाउ यूजुअली आ गया सी तो सिट्स आ जाएगा, सिंगुलर है सी इसलिए। वाटर, वाटर सिंगुलर काउंट करते हैं, क्यों, जिस चीज़ को हम काउंट नहीं कर सकते, गिन नहीं सकते, वो हमेशा सिंगुलर, तो फ्रीजेज कर देते हैं इसमें। अगला देखिए, ये भी कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं, बहुत ईजी प्रश्न पूछे गए थे, ठीक है। मैं क्वेश्चन अगर आपको इजीली नहीं दिख रहा है तो मैं इनको पढ़ लेता हूँ ताकि आपके समझ में आ जाए। क्या बोला है, ब्रेड एंड बटर, ये हमेशा सिंगुलरिटी को शो करता है, ठीक है। ब्रेड एंड बटर सिंगुलर होता है इसलिए इसके साथ क्या लगेगा, इज लगाएंगे। Teacher, the teacher and the poet, दोनों के आगे अलग अलग आर्टिकल है तो दोनों अलग अलग हो गए, तो यहाँ पे प्लूरल वर्ब आएगी, तो प्लूरल एक आर ही है, आर आ जाएगा। इधर ही और दे, यहाँ पे और के बाद वाला सब्जेक्ट आपको ध्यान में रखना, और के बाद दे है ना तो दे के अकॉर्डिंग वर्ब भरोगे, तो दे के अकॉर्डिंग दे प्लूरल है। टेलिंग अ लाई, झूठ बोल रहे हैं तो कहने का मतलब हैव टेलिंग तो होता नहीं, हैज हैव के साथ हमेशा थर्ड फॉर्म आती है, तो यहाँ पे होगी आर टेलिंग, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, as well as I as well as my mother, ध्यान रखिए एज वेल एज का नियम क्या कहता है, आप ज़रूर एक बार वीडियो ज़रूर देखिएगा, कॉन्सेप्ट वाले आपको वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जाके देख सकते हैं। आई से पहले क्या है, सॉरी एज वेल एज से पहले क्या आई है ना, तो आई के अकॉर्डिंग वर्ब आती है हमेशा, ध्यान रखिए। तो आई के साथ एम लगता है तो यहाँ एम आएगा। अगला देखते हैं question, there is dash milk so you can't make tea, आप चाय नहीं बना सकते तो मिल्क या अनकाउंटेबल, मतलब एनी तो यहाँ पहले से कैंसिल हो गया, ठीक है। Little a little the little, अब चाय नहीं बन सकती मतलब लिटिल है, बहुत ही कम है, लिटिल आएगा यहाँ पे, ठीक है। I have never composed poems, मैं पोइम को है ना कंपोज नहीं करता। I have never compose, negative हो गया तो यहाँ पे एनी यूज़ कर लेंगे। शी बॉट आइसक्रीम, तो आइसक्रीम के आगे an ice cream. Naira is dash best girl of the school, तो बेस्ट के आगे सुपरलेटिव डिग्री द आर्टिकल आ जाएगा। फिर देखिए there is too in sugar in this coffee, too much sugar, इस कॉफ़ी में टू मच है, बाकी वाले यहाँ सूटेबल नहीं है एक भी। फिर बोला गया she goes to school on foot, ठीक है ऑन आएगा। There is a little milk, little a little milk, and थोड़ा सा दूध है कहाँ पे, in the bottle, in the bottle. Tears rolled down from his eyes. Father came, पिताजी जो बाहर थे केम अंदर आए, into, into the door, into the room. Please pay attention to your studies, ठीक है विद नहीं आएगा, योर स्टडीज आएगा, ठीक है इसके साथ टू लगेगा। अगला देखते हैं, नेक्स्ट आपको पैसेज दे रखा था ब्रूनो वाले चैप्टर से। ध्यान रखिए अभी तक लगभग जितने पेपर हुए ना उनमें से आठ से दस में ब्रूनो वाला ये दे रखा है, एक दो में अब्दुल कलाम का दे रखा है। मुश्किल से एक दो जिले हैं क्योंकि अभी चार पाँच जिलों में, आठ दस जिलों में अभी होना बाकी है इंग्लिश का पेपर, तो उनमें भी यही ध्यान रखना, आपको ब्रूनो वाला चैप्टर अच्छे से याद कर लेना ताकि आपको कोई मिस्टेक यहाँ से हो नहीं, ठीक है। बाकी ये बहुत ईजी था, इसको आप पढ़ के आराम से कर सकते हैं, इसमें ज़्यादा मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ा होगा आपको, ठीक है ना। और आपको पेपर ऐसे ही मिलते रहेंगे, ध्यान रखिएगा। आगे तो जो क्वेश्चन दे रखे थे उसमें देखिए, फिर मारिया सोर सारापोवा वाला पैसेज दे रखा था उसमें से भी आपको आंसर ढूंढने थे। और ध्यान दीजिए ये जो है ये पोइम्स है उनके लिए इंपॉर्टेंट पोइम है, वो अपने चैनल पे अपलोडेड है, आप जाके देख सकते हैं। और यहाँ से ये जो क्वेश्चन है आपके पूछे जा रहे हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो भी डाला हुआ है, आप वो देखेंगे तो क्वेश्चन आपके सारे एकदम हो जाएंगे आसान। फिर अपने से कुछ सवाल और पूछे थे, ठीक है, हु वॉज टोटो, ठीक है, मंकी था, ये से मतलब ऑप्शन बेस्ड, ये एक नया तरीका, अभी तक ऐसे नहीं पूछे जा रहे थे पेपर, लेकिन आज के पेपर में ये पूछे गए हैं, ठीक है। तो इनको भी पैटर्न में ध्यान रखना, और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो ये है ही, ठीक है, इनको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहे किसी भी ज़िले में हो, ज़िले वाले फ़ोन करके ये नहीं पूछते कि साहब आपने कौन सा क्वेश्चन दिया, हम नहीं दे रहे हैं, ऐसा नहीं, सबने जो इंपॉर्टेंट लग रहा है वो सबको लगता है इंपॉर्टेंट, तो ठीक है, तो इनको अच्छे से तैयार कर लेना है। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।